अस्सलाम वालेकुम dear students, I hope you all are fine. I am your chemistry instructor Professor Shahbaz. Students, आज हम प्रोटीन्स के बारे में पढ़ेंगे, उनकी स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे, मींस के primary, secondary and tertiary structure, और लास्ट में हम कुछ यूजेस देखेंगे, biological importance and industrial importance, और कुछ MCQs भी डिस्कस करेंगे। So let's move toward light board. Ji dear students, तो शुरू करते हैं आज का topic structure of proteins. Basically आपको इस टॉपिक में स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशंस यानी कि एवोल्यूशन ऑफ स्ट्रक्चर प्रोटीन के अंदर कैसे आती है वो बताया जाएगा। ऑल्दो कि ये टॉपिक आप बायोलॉजी में पढ़ चुके हैं, लेकिन कुछ केमिस्ट्री के एस्पेक्ट्स आज के टॉपिक में डिस्कस किए जाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं structure of proteins. So students, याद रखिएगा प्रोटीन के बारे में कि ये हाईली कॉन्वोल्यूटेड यानी कि कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। आप ना कुछ प्राइमरी स्ट्रक्चर, इसके जो लेवल्स हैं प्रोटीन के स्ट्रक्चर के, सेकेंडरी स्ट्रक्चर जिनसे आप ऑलरेडी थोड़े से वाकिफ़ हैं, primary structure, secondary structure, tertiary structure and quaternary structure की तस्वीर लाइट बोर्ड पे देख सकते हैं, जिससे आपको अंदाज़ा हो रहा है कि ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स और हाईली कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर होते हैं प्रोटीन्स के। इस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को समझने के लिए कि किस तरह से प्राइमरी से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी स्ट्रक्चर की तरफ जाते हैं, सबसे पहले तो आपको इस बात को स्टैब्लिश करना है कि प्रोटीन बने किसके हैं। सो ये तो हमें ऑलरेडी पता है कि जो प्रोटीन के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं स्टूडेंट्स, वो अमाइनो एसिड्स हैं, और अमाइनो एसिड का दूसरे अमाइनो एसिड से जो लिंक होता है वो through peptide link, peptide link उसको बोलते हैं, जो कि एक एमाइड लिंकेज भी कहलाता है। डियर स्टूडेंट्स, ये बात तो हम अच्छी तरह स्टैब्लिश कर चुके हैं। अब आपके सामने एक एग्जाम्पल है जिसमें स्टूडेंट्स अमाइनो एसिड दूसरे अमाइनो एसिड से कनेक्ट है थ्रू पेप्टाइड लिंकेज। ये जो लिंकेज है जो अभी मैं हाईलाइट करने वाला हूं, जी तवज्जो से देखिएगा, ये जो लिंकेज है जो मैं हाईलाइट करने वाला हूं स्टूडेंट्स, ये कौन सी लिंकेज है? पेप्टाइड लिंकेज। अच्छा, ये एक ये लिंकेज है, इसी तरह से स्टूडेंट्स सेकंड ये फिर लिंकेज आ रही है, ये लिंकेज आ रही है, यानी अमाइनो एसिड्स आपस में लिंक हैं। अब आप एक अमाइनो एसिड का जनरल फॉर्मूला भी जानते हैं कि उसमें कार्बन होता है, कार्बन के एक तरफ अमाइनो ग्रुप होता है, NH2 group, एक तरफ हाइड्रोजन, दूसरी तरफ जनरल ग्रुप होता है आर, जो चेंज होते रहते हैं, जो कि आपको चैप्टर 13 में पढ़ा के आए हैं, और उसके अलावा कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है। सो स्टूडेंट्स, इमाइनो और कार्बोक्सिलिक यानी carboxylic acid next imino group और imino group previous carboxylic acid के साथ कंडेंस होता है और ये पेप्टाइड बॉन्ड बनता है। ये बात आपको अच्छे तरीके से आइडिया है इस चीज़ का। स्टूडेंट, सबसे पहले तो हम प्राइमरी स्ट्रक्चर की बात कर लें। प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है जी? A structure which is developed due to peptide linkages through amino acids. Amino acids के थ्रू जो पेप्टाइड लिंकेजेस हो रही हैं और उनसे जो स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, उस स्ट्रक्चर को स्टूडेंट हम बोलते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर। ये बात तो हमें समझ आ गई है। अब प्राइमरी स्ट्रक्चर में कुछ एडिशनल चीज़ें डिस्कस कर लें जो आगे जाके हमें काम आएंगी कि ये जो प्राइमरी स्ट्रक्चर है आपके सामने जिसमें अमाइनो एसिड लिंक है, इसमें ना दो टर्मिनल्स होते हैं। अब चेन का जो लास्ट पार्ट होगा, जो कि डेफिनेटली मैंने यहाँ पे एंड किया है, लेकिन हकीकत में ये बहुत लंबी चेन है और चेन का जो एंड है डेफिनेटली वो कार्बोक्सिलिक एसिड पे होगा, तो यहाँ से H plus निकलेगा। सो H plus निकलने से पीछे ऑक्सीजन पे क्या चार्ज आएगा, माइनस। तो दिस इज कार्बोक्साइल टर्मिनल, या इसको हम सी टर्मिनल भी कहते हैं जी। अब ये निकलने वाला H plus जाएगा चेन की दूसरी एंड पे और उस एंड पे इमाइनो ग्रुप होगा और वो जो इमाइनो ग्रुप है उसके ऊपर स्टूडेंट आपको पता है लोन पेयर पाया जाता है, तो निकलने वाला H plus imino group के लोन पेयर यूज करेगा और ये फाइनली कन्वर्ट हो जाएगा NH3 plus. Now this terminal is called N terminal. So हम इसको यहाँ मेंशन करते हैं कि ये जो टर्मिनल है स्टूडेंट्स, हम इसको एन टर्मिनल का नाम भी देते हैं। ये एन टर्मिनल क्या है, सी टर्मिनल क्या है, ये आगे टर्शरी स्ट्रक्चर में काम आएंगे, तो अभी आप इसको इस तरह समझ लें कि ये दो टर्मिनल्स होते हैं स्ट्रेट चेन के दोनों एंड्स पे। स्टूडेंट उसके अलावा बात की जाए तो प्राइमरी स्ट्रक्चर के अंदर ये जो बॉन्ड है, जो मैंने, ये जो एरिया है जो मैंने हाईलाइट किया है, ये प्लेनर होता है, प्लेनर।
और इनमें जो एंगल है आप देख सकते हैं प्लेनर में एंगल कितना होता है 120 डिग्री का। दूसरा Students, ये जो पेप्टाइड बॉन्ड है कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान में पेप्टाइड बॉन्ड है, ये नॉन रोटेशनल होता है, नॉन रोटेशनल, तो हम इसको भी मेंशन करते हैं। जो पेप्टाइड बॉन्ड है वो नॉन रोटेशनल है। अब ये नॉन रोटेशनल का क्या मतलब होता है स्टूडेंट? नॉन रोटेशनल का मतलब ये होता है कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है जी। अब अ, अगर आप लोग चैप्टर नंबर 9 अच्छे तरीके से पढ़ के आए हैं तो वहाँ पे आपको कॉन्जुगेशन रेजोनेंस के कुछ कॉन्सेप्ट बताए थे, जिसमें आपने सीखा था कि ये लोन पेयर शिफ्ट हो सकता है इस कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान में, और ये ज़रूरत पड़ने पे कन्वर्ट हो सकता है डबल बॉन्ड के अंदर, और जब ये डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा तो ये कार्बन ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है ऑक्सीजन पे शिफ्ट हो जाएगा, जिससे ऑक्सीजन पे क्या चार्ज आएगा, माइनस वन। तो स्टूडेंट इसका मतलब है कि अगर मैं इसकी दूसरी शक्ल लिखूं इस पेप्टाइड बॉन्ड की जो मैंने हाईलाइट किया है एरिया, तो ये ऐसा भी हो सकता है, carbon oxygen minus one and double bond with nitrogen, और ये रिवर्स इस ये वापस माइनस वन ऑक्सीजन पे आ सकता है और ये बॉन्ड दोबारा से लोन पेयर बन सकता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान में डबल बॉन्ड करेक्टर है। अब डबल बॉन्ड का मतलब है कि एक पाई बॉन्ड है और एक सिग्मा बॉन्ड है। सो इस पाई बॉन्ड की वजह से जो रोटेशन है Students, वो जो रोटेशन है वो क्या रहेगी, लॉक रहेगी। सो रोटेशन लॉक होने का मतलब नॉन रोटेशनल, ये रोटेट नहीं करेगा। अच्छा, जब ये रोटेट नहीं करेगा तो इसका मतलब है कि ये अपनी जगह पे फिक्स रहेगा और बॉन्ड की स्ट्रेंथ रहेगी। हाँ, रोटेट करने से ये हो सकता है कि स्ट्रक्चर थोड़ा डिस्टर्ब होगा, लेकिन चूंकि ये जो पेप्टाइड बॉन्ड है ये नॉन रोटेशनल है, that's why non rotational होने की वजह से ये स्ट्रॉन्ग हो चुका है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड हो चुका है। और इसके नॉन रोटेशन और स्ट्रॉन्ग होने की वजह से जो पूरा स्ट्रक्चर है वो इतना ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं रहेगा, उसमें स्ट्रेंथ रहेगी। तो ये कुछ प्राइमरी बातें हैं जो प्राइमरी स्ट्रक्चर में आपको पता होनी चाहिए। अब हम प्राइमरी स्ट्रक्चर से Students मूव करने वाले हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर में। ध्यान से देखिएगा, सेकेंडरी स्ट्रक्चर में Students सेकेंडरी स्ट्रक्चर ना अब वो चार तरह का हो सकता है, alpha helix, beta pleated sheet, alpha loop and beta turns. ये चार सेकेंडरी बेसिक स्ट्रक्चर हैं। इस प्राइमरी चेन की कन्वर्जन अब सेकेंडरी स्ट्रक्चर में कैसे होगी, क्यों होगी? सबसे पहले Students याद रखिएगा कि हमारे पास ये जो कार्बोनाइल का ऑक्सीजन है इस पे क्या चार्ज है, माइनस, और इसी तरह से ये नाइट्रोजन का जो हाइड्रोजन है इस पे क्या चार्ज है, प्लस, और वो हाइड्रोजन जो नाइट्रोजन से कनेक्टेड है वो हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा, क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है।
हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है। सो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से ये हाइड्रोजन हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा। सो ये हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव इस ऑक्सीजन हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव के साथ क्या डेवलप करेगा? इंटरेक्शंस। सिमिलरली Students, ये जो इंटरेक्शंस हैं, ये इंटरेक्शंस क्या कर रही हैं? ये इनके दरमियान में क्रिएट कर रही हैं Students कौन सी बॉन्डिंग? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। जी Students, हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्रिएट होने से क्या होगा कि ये स्ट्रक्चर जो अभी लीनियर नजर आ रही है ये थोड़ा सा बेंड, बेंड होने की कोशिश करेगी। हाँ, इस स्ट्रक्चर के बेंड होने की वजह से, इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग के वजह से स्ट्रक्चर में जो बेंड्स आएंगे वो अब उसमें चार तरह की पॉसिबिलिटीज हैं। सबसे पहले आप ना स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अल्फा हेलिक्स जो है primary structure, alpha helix, helical structure के अंदर ये अपने आप को जो चेन है वो अरेंज करेगी ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। फिर समटाइम ऐसा भी होता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से डिपेंड करता है अमाइनो एसिड की तादाद के ऊपर और अमाइनो एसिड के मोलेकुलर वेट के ऊपर। तो समटाइम अमाइनो एसिड के मोलेकुलर वेट थोड़े से कम होते हैं और कम वेट वाले जो अमाइनो एसिड्स हैं उनकी कॉम्बिनेशन से जो प्राइमरी स्ट्रक्चर से सेकेंडरी स्ट्रक्चर में आना है तो वो अल्फा हेलिक्स की बजाय बीटा प्लेटेड शीट्स में आते हैं। अब आप स्क्रीन पे बीटा प्लेटेड शीट्स अरेंजमेंट कैसे हैं, ये प्लेट लाइक अरेंजमेंट होती हैं, यानी जिग जैग, हम इसको ना जिग जैग अरेंजमेंट भी कहते हैं। ये स्पेसिफिकली तब होती है जब लो मोलेकुलर मैस वाले अमाइनो एसिड्स आते हैं। हाई मोलेकुलर मैस वाले अमाइनो एसिड्स में बेंड्स ज़्यादा आते हैं, वो हेलिक्स स्ट्रक्चर में आते हैं, अल्फा हेलिक्स स्ट्रक्चर जिसे बोलते हैं। दोनों स्ट्रक्चर्स आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं Students. इसके अलावा अल्फा लूप्स और बीटा टर्न्स भी बनते हैं। अगेन ये सारी की सारी अरेंजमेंट्स डिपेंड करती हैं नेचर ऑफ अमाइनो एसिड्स पे। So students, secondary structure, structure which is formed due to hydrogen, due to hydrogen bondings between carbonyl group and amino group.
ठीक है Students, ऐसा भी याद रखिएगा कि ये जो H positive है और ये जो ऑक्सीजन है, इनके दरमियान भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स क्रिएट होती हैं, ये भी आपने याद रखना है। सो, दो चांसेस हैं, एक तो ये सामने और दूसरा इसकी वजह से, ठीक है, ये दोनों तरह से हो सकती हैं। खैर समझ ही आया कि कार्बोनाइल और इमाइनो ग्रुप में जो हाइड्रोजन है उनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्रिएट होंगी, चाहे वो क्रॉस इस तरह से हो जाए और आमने सामने भी हो सकती हैं। जी Students, I hope कि आपको सेकेंडरी स्ट्रक्चर समझ आ गया कि structure which is formed due to hydrogen bonding between carbonyl group and nitrogen and hydrogen which is connected with nitrogen. अब चलते हैं जी टर्शरी स्ट्रक्चर। जी Students, टर्शरी स्ट्रक्चर। अब टर्शरी स्ट्रक्चर क्या है ये आपको बताते हैं। अभी तक Students दो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर्स यानी कि स्ट्रक्चर की जो ऑर्गेनाइजेशनल लेवल है वो दो हम पढ़ चुके हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। अब टर्शरी की तरफ मूव करने से पहले याद रखिएगा टर्शरी स्ट्रक्चर कब बनता है। अब Students टर्शरी स्ट्रक्चर में होता क्या है, three dimensional twisting and folding of polypeptide chain. Three dimensional twisting and folding of polypeptide chain formed tertiary structure of protein. Student अब ये तो हमने सेंटेंस लिखा, लेकिन यहाँ पे जो की फैक्टर है जो मैं आपको बताने चाह रहा हूँ, मेन फैक्टर, चार तरह की फोर्सेस हैं जो अब टर्शरी स्ट्रक्चर को बनाने के लिए ऑपरेट होंगे। अब उनमें सबसे पहली जो फोर्स है जो डेवलप हो रही है डेफिनेटली Students वो सबसे पहले है van der Waal, van der Waal forces like LDF, London dispersion forces. ये बात आप अच्छी तरह जानते हैं Students. ये जो नॉन पोलर पार्ट्स हैं लाइक ये आर ग्रुप, ये जो आर ग्रुप हैं, यहाँ पे जो आर ग्रुप्स लगे हुए हैं, आर ग्रुप्स की आपस में जो इंटरेक्शंस डेवलप होनी है ट्विस्टिंग एंड फोल्डिंग की जो वजह बनेगी, वो आर ग्रुप्स भी उनमें शामिल हैं, यानी नॉन पोलर पार्ट्स हैं ये। और इनमें कौन सी फोर्सेस डेवलप होती हैं Students? वैंडरवाल फोर्सेस, जो ऑल्दो बहुत वीक फोर्सेस। दूसरी जो टाइप है Students जो कि ट्विस्टिंग एंड, अ, जो फोल्डिंग में मदद करेगी टर्शरी स्ट्रक्चर में, वो है Students ionic, ionic linkage ji between C terminal and N terminal, between C terminal and N terminal. अब स्टूडेंट सी टर्मिनल पे अगर आप देखो तो H plus के जाने के बाद पीछे क्या चार्ज बचेगा, माइनस, और N terminal पे H plus जाने के बाद चूंकि NH3 बन चुका है उधर क्या चार्ज आएगा, प्लस। सो अब होगा क्या, चेन का एक तरफ नेगेटिव एंड है और एक तरफ क्या एंड है, पॉजिटिव। सो होगा क्या कि ये माइनस वाला एंड पॉजिटिव वाले एंड को अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, आयनिक इंटरेक्शंस डेवलप होंगे। So ionic linkage between C terminal and N terminal, ये वजह बनेगी। तीसरी वजह, तीसरी वजह हाइड्रोजन बॉन्डिंग। स्टूडेंट ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग तीसरी वजह है जो कि टर्शरी स्ट्रक्चर डेवलप करने के पीछे इसकी जो रीज़न है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, वो तो डेफिनेटली सेकेंडरी के अंदर भी यही रीज़न थी। जी स्टूडेंट अब हम चलते हैं फोर्थ रीज़न की तरफ जो कि सबसे मेन रीज़न में काउंट की जाती है, वो है जी formation, formation of disulphide linkage. ये भी डाइसल्फाइड लिंकेज क्या है, ये, ये चारों बातें आपके साथ डिस्कस करते हैं। लेट्स से मेरे पास ना एक चेन है जिसको मैं यहाँ बनाने वाला हूँ। आप ये समझ लें कि ट्विस्टिंग है। अब एक बेसिक प्राइमरी स्ट्रक्चर में अमाइनो एसिड की चेन है जो मैं ब्लू कलर से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और इसमें जगह जगह पे स्टूडेंट्स अमाइनो एसिड्स लगे हुए हैं, हम यहाँ लगा भी देते हैं। ये डॉट से समझ लें ये अमाइनो एसिड्स हैं जी। ये डॉट्स का मतलब स्टूडेंट्स आप समझ लें कि ये अमाइनो एसिड्स हैं। अब आपने करना क्या है, सबसे पहले तो आपने याद रखना है कि ये ट्विस्ट करने के लिए चेन में जो एन और सी टर्मिनल है ना वो मदद कर रहे हैं, क्योंकि एन टर्मिनल मजबूर कर रहा है सी टर्मिनल को अट्रैक्ट, तो सीधी सी बात है अब स्ट्रेट चेन अब और ट्विस्ट, तो पहला ट्विस्ट तो उसकी वजह से ही आ जाए। दूसरा स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे फर्ज करें आपने देखा होगा ये मार्केप्टो ग्रुप लगा हुआ है यहाँ पे अमाइनो एसिड में जो आर है उसमें मार्केप्टो ग्रुप भी आ सकते हैं, यानी एस एच ग्रुप भी आ सकते हैं। तो लेट्स से मैं इस जगह को अगर थोड़ा सा बड़ा करूं तो इस अमाइनो एसिड में फर्ज करें एस एच ग्रुप है, एस एच ग्रुप है, और इसके सामने जो अमाइनो एसिड लगा है वहां पर भी स्टूडेंट्स एस एच ग्रुप है।
ठीक है। अब होगा क्या कि ये दोनों हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन को रिसीव करेंगे और यहाँ से निकल जाएंगे, और जब दोनों हाइड्रोजन निकल जाएंगे तो पीछे Students सल्फर सल्फर बचेगा, जिनके दरमियान में ये लिंकेज क्रिएट होगी, यानी कि वी कैन से डैट कि यहाँ पे सल्फर है और यहाँ पे भी सल्फर है, और सल्फर सल्फर के दरमियान, अच्छा ये अमाइनो एसिड था, ये अमाइनो एसिड था, उनके साथ जो मार्केप्टो ग्रुप थे उन दोनों से हाइड्रोजन, अच्छा ये सल्फर्स, ये, ये इस तरह से। तो इस लिंकेज को Students क्या बोला गया है, डाई सल्फाइड लिंकेज, यानी कि जगह जगह पे अमाइनो एसिड्स के दरमियान में डाई सल्फाइड लिंकेजेस प्रोड्यूस होंगी। अब वो जो डाई सल्फाइड लिंकेजेस हैं वो भी रिस्पॉन्सिबल हैं ट्विस्टिंग के अंदर जी। उसके अलावा Students हमारे पास लास्ट में हाइड्रोजन बॉन्डिंग डेफिनेटली हर अमाइनो एसिड के साथ, ए, जो है दोनों ग्रुप उसमें पाए जाते हैं, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स भी इनके अंदर डेवलप हैं। सो हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स भी इनके दर, इनके दरमियान में डेवलप हैं। सो ये चारों फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं चेन को, एक स्ट्रेट चेन प्राइमरी, अ, जो स्ट्रक्चर है अमाइनो एसिड का, उसको कन्वर्ट होगा वो पहले सेकेंडरी में, और फिर उसमें फोल्डिंग की जो जिम्मेदारी है बेसिकली वो डाई सल्फाइड। अच्छा एक और चीज़ यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ। अब यहाँ पे ना चेन को अगर डिटेल से एनालाइज किया जाए तो अमाइनो एसिड में आर ग्रुप बाहर वाली साइड पे रहेंगे। अच्छा, अब इनके बाहर वाले साइड पे रहने की जो रीज़न है वो रीज़न यही है कि प्रोटीन अपने आप को टर्शरी स्ट्रक्चर में तब ले जाती है जब वो हाइड्रोफोबिक रहना चाहती है, यानी पानी से अपने आप को दूर रखना चाहती है, क्योंकि बॉडी में ना ज़्यादातर प्रोटीन का जो, अ, हैबिटेट है, जहाँ, जहाँ ज़्यादातर प्रोटीन्स वो एक्वस है, एक्वस मीडियम के अंदर होती हैं प्रोटीन्स। सो वो प्रोटीन एक्वस मीडियम में है और पानी में वो प्रोटीन डिजोल्व ना हो जाए, सो प्रोटीन ने अपने आप को एक शेल में बंद कर लेना है, और शेल इस तरह से कि आर ग्रुप्स जो है ना बाहर रहें, ताकि आर ग्रुप्स जब बाहर रहेंगे ना अमाइनो एसिड्स के, तो उनसे क्या होगा कि एक नॉन पोलर कवरिंग क्रिएट हो जाएगी, और उस नॉन पोलर कवरिंग की वजह से क्या होगा कि पानी से ये एफिलिएट नहीं होंगे, हाइड्रोफोबिक रहेंगे, पानी दूर रहेगा इनसे। सो इस नॉन पोलर कवरिंग की वजह से फायदा क्या होने वाला है कि पानी से ये दूर रहने वाले हैं जी, यानी कि वी कैन से डैट कि जो हमारे पास टर्शरी स्ट्रक्चर है ये डेवलप होता है hydrophobic nature of protein, protein की हाइड्रोफोबिक नेचर की वजह से।
I hope students कि आपको जो टर्शरी स्ट्रक्चर है उसके पीछे जो लॉजिक्स हैं वो सारे अच्छे से समझ आ गई हैं। अब Students हम मूव कर रहे हैं जी नेक्स्ट, कुछ प्रोटीन्स के अंदर तो क्वाटनरी लेवल भी आता है। अब आपने मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि डिफरेंट थ्री डायमेंशनल प्रोटीन्स मिलती हैं और मिलने के बाद एक बड़ा हाईली कॉन्वोलेटेड स्ट्रक्चर जो डेवलप करती हैं उन्हें क्वाटनरी लेवल ऑफ स्ट्रक्चर बोलते हैं। सो वो हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि टर्शरी के बाद इससे भी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनता है ट्विस्टिंग एंड फोल्डिंग के बाद, यानी री ट्विस्टिंग एंड फोल्डिंग होती है उसमें। सो वो क्वाटनरी स्ट्रक्चर यानी क्वाटनरी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, हमने उसको डिस्कस नहीं करना। Students अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव कर रहे हैं, denaturation of protein. Denaturation of protein. Student denaturation of protein से मुराद क्या है कि प्रोटीन की अगर स्ट्रक्चर मेंटेन है तो वो अपना फंक्शन परफॉर्म करेगी। अगर प्रोटीन की स्ट्रक्चर को डिसरप्ट कर दिया गया, तबाह कर दिया गया, तो इसे बोलते हैं denaturation of protein. So disruption of proteinic structure, proteinic structure, disruption of proteinic structure is called denaturation of protein. Students अब प्रोटीन के स्ट्रक्चर को डिसरप्ट करने के लिए आपके सामने कुछ मेथड है, like heat, like ultraviolet radiations, change in pH under strong oxidizing and reducing condition. अब जरा बात को समझने की कोशिश करें। Let's say हम सबसे पहले ना पीएच चेंज, अच्छा पीएच चेंज होने से क्या होगा? पीएच के चेंज होने से Students ये होगा कि यहाँ, यहाँ तो ये जो हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूल्स हैं, अ, वो, अ, डिस्टर्ब होना शुरू हो जाएंगे, यानी स्ट्रक्चर के अंदर जो पार्ट्स हैं वो पीएच के चेंज होने से एसिडिक नेचर या बेसिक नेचर में जाने की वजह से अपने कंपोनेंट्स को ब्रेक करना शुरू कर देंगे, क्योंकि वो कंपोनेंट्स रिएक्शन करना शुरू कर देंगे एसिड या बेस के साथ। सो सबसे पहले तो अगर पीएच चेंज करोगे तो ये स्ट्रक्चर खुलना शुरू हो जाएगा। अच्छा, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, अगेन आप अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की मदद से आप बॉन्ड्स को ब्रेक करवा सकते हो, स्ट्रक्चर को ब्रेक करवा सकते हो जी। सो Students नेक्स्ट हमारा पॉइंट है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। अब अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की मदद से या तो आप स्ट्रक्चर को ब्रेक करवा सकते हैं, खोल सकते हैं आप स्ट्रक्चर को, डिस्टर्ब कर सकते हैं। हीट, हीट की मदद से आप स्ट्रक्चर को, अ, जो है वो डिस्टर्ब कर सकते हैं। यानी ये सारी वो कंडीशंस हैं जिनसे स्ट्रक्चर डिस्टर्ब होगा। सो हीट की मदद से आपने एल्बुमिन के फंक्शनैलिटी को डिस्ट्रॉय कर दिया। सो एग्जाम्पल में आप क्या लिखोगे, Heating, heating the egg white, और एग वाइट के अंदर मेन कंपोनेंट क्या है, एल्बुमिन, और एल्बुमिन जो है वो हीट के बाद अपने आप को जब वो पका लेगा तो वो चेंज क्या है, non reversible change, non reversible change. यानी कि Students याद रखिएगा कि ये डिसरप्शन ऑफ, uh, प्रोटीनिक स्ट्रक्चर ये नॉन रिवर्सिबल होता है, लेकिन कुछ केसेस में रिवर्सिबल भी होता है और वो ख़ास तौर पे पीएच चेंज वाले होते हैं। यानी ख़ास पीएच पे प्रोटीन का स्ट्रक्चर मेंटेन है, आपने की है पीएच चेंज, प्रोटीन का स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो गया, लेकिन दोबारा से मेंटेन कर दें पीएच, वो दोबारा से रिफॉर्म भी हो सकता है। तो कहने का मतलब, अ, denaturation of protein non reversible, non reversible तो होती है, बट याद रखिए, but in some cases it will, it will be reversible. जी, यहां पर भी हम एस लगाएंगे। और वो जो केसेस हैं जिनमें ये रिवर्सिबल है वो मैंने आपको बताया कि वो स्पेसिफिकली ऐसे केसेस होंगे जिनमें पीएच चेंज कर रहे हैं आप, हाँ, हीट, अल्ट्रावायलेट और ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग कंडीशंस, ये, ये अगर केसेस अप्लाई करते हैं ना तो फिर मुश्किल होगा रिवर्स करना। पीएच चेंज ये ज़्यादातर इन केसेस में आप प्रोटीन के स्ट्रक्चर को रिवर्स कर सकते हो। So in, but in some cases it will be reversible. ये इंपॉर्टेंट MCQ है, आपको MCQ भी पूछा जा सकता है। Students I hope कि अभी तक आपको स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में primary structure, secondary structure, tertiary structure और डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन समझ आ गया है। अब हम नेक्स्ट स्क्रीन में कुछ डेली यूजेस डिस्कस करेंगे प्रोटीन के। सो, अभी हम नेक्स्ट स्क्रीन की तरफ जाते हैं। जी डी Students, तो अब हम देखने वाले हैं कुछ यूजेस। सो बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस क्या है प्रोटीन की और इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस क्या है। सो, ये दो मेन हेडिंग्स हैं, industrial importance and biological importance. So सबसे पहले हम बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस देखने वाले हैं प्रोटीन की। So protein takes an essential part in the formation of protoplasm. Students, bio में आपको पता है प्रोटोप्लाज्म जो है उसमें प्रोटीन एसेंशियल पार्ट है और प्रोटोप्लाज्म जो है which is essence of all form of life. देखो सेल प्रोटोप्लाज्म के बगैर तो हो ही नहीं सकता ना, और सेल के बगैर लाइफ पॉसिबल नहीं है। सो आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि प्रोटोप्लाज्म जो है वो सेल को स्पेस देता है ना प्रॉपर फंक्शंस करने के लिए। जब सेल काम करेगा बॉडी ग्रो करेगी। सो प्रोटीन प्रोटोप्लाज्म का एक मेन जुज है। जी स्टूडेंट, हमारा सेकंड पॉइंट है न्यूक्लियोप्रोटीन। अभी न्यूक्लियोप्रोटीन क्या होता है ये MCQ पूछा जा सकता है आपसे।
which are complex of protein with nucleic acid. Students, आपने डीएनए जो कि एक न्यूक्लिक एसिड है, आपने आगे उसको पढ़ना भी है, प्रोटीन का उसके साथ एसोसिएशन देखा है, क्रोमोसोम, हिस्टोन प्रोटीन और डीएनए मिलकर ही क्रोमोसोम बनाते हैं ना, और क्रोमोसोम Students एक हेरिडिटी मटेरियल है और ये जेनेटिक्स में आप पढ़ोगे बायो में किस तरह से वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में मुंतकिल करता है इंफॉर्मेशंस को। तो न्यूक्लियोप्रोटीन जो है वो heredity from one generation to another generation carrier के तौर पे भी सर्व एज अ कैरियर के तौर पे भी काम करती हैं। जी Students, next enzymes. Enzymes क्या हैं? Biological catalyst, which are biological catalyst are protein in nature, without them life is not possible. Ji catalyst जो है वो हमारी बॉडी में जो रिएक्शन कैटलिस्ट है एंजाइम, एंजाइम की वजह से ही वो रिएक्शन चलते हैं, कैटलाइज होते हैं और हमारी बॉडी रिस्पॉन्स करती है। जी next, many protein have specialised function like haemoglobin जो है वो एक ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है, ऑक्सीजन को ब्लड में कैरी करती है। हार्मोन्स, हार्मोन्स हैं हमारी बॉडी में इंसुलिन एंड थायरोक्सिन, ये बॉडी को रेगुलेट करते हैं, बॉडी का शुगर लेवल रेगुलेट करते हैं। सो ये रेगुलेटरी प्रोटीन्स हैं। जी Students, अब हम चलते हैं इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस की तरफ। टेनिंग ऑफ हाइड्स, हाइड्स बोलते हैं Students खालों को। अब खाल से चमड़ा बनाना और चमड़े से फिर आगे हम उसकी डिफरेंट गुड्स बनाते हैं, लेदर गुड्स जो हम यूज़ करते हैं, लाइक जैकेट, लाइक ह्यू बनाते हैं उससे। So, uh, tanning of hides, tanning of hides से मुराद क्या है कि जो हाइड्स खाले हैं वो प्रोटीन एक्चुअली। सो प्रोटीन यानी उन खालों का टेनिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं और टेनिक एसिड के साथ रिएक्शन कराने के बाद जो प्रोटीन है वो पीपीटी प्रेसिपिटेट की फॉर्म में नीचे बैठती हैं और उन प्रोटीन को फिर हम चमड़े, चमड़े की शक्ल में हम यूज़ करते हैं। अब ये लंबा प्रोसेस है काफ़ी कि किस तरह से टेनिंग ऑफ हाइड्स की जाती है, यानी खालों को चमड़े में बदला जाता है। सिर्फ इतना याद रख लें, खालों की पीपीटी करवा के उसकी प्रेसिपिटेशन करवा के उसमें से प्रोटीन्स को अलहदा कर लिया जाता है और बाकी इंग्रेडिएंट्स को निकाल दिया जाता है। इसे बोलते हैं टेनिंग ऑफ हाइड्स। और इसमें जो मेन एसिड यूज होता है Students वो टेनिक एसिड है। ये आपने पेपर में एज एन एमसीक्यू, बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, याद रखना है। जेलेटिन, जेलेटिन Students आपने देखा होगा जी, जेली, जेली भी इसको कहते हैं, is obtained by the heating bones, skin and tendons. Students actually ना बोन्स, स्किन एंड टेंडन्स के अंदर ना कोलेजन प्रोटीन होती है, वो एक्सट्रैक्ट की जाती है और उसको फिर जेलेटिन के तौर पे यूज़ किया जाता है। और डिफरेंट बेकरी आइटम्स में आपने जेली देखी होगी जो कि एक्चुअली जेलेटिन ही होती है। So gelatin is obtained by heating bone, skin, tendon in water. It is use in bakery goods. आप स्क्रीन पे देख सकते हैं Students. इसके अलावा कैसीन, कैसीन एक और प्रोटीन है, is another protein use in the manufacturing of buttons and buckles. I hope students कि आपको इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस जो है वो प्रोटीन की समझ आ गई हैं। अब हम कुछ MCQs डिस्कस करने वाले हैं। So let's move toward white board.
जी डियर Students, तो MCQs की तरफ आते हैं। हमारा फर्स्ट MCQ है which of the following element is not present in all protein. सब प्रोटीन्स में नहीं होता। Students याद रखिएगा कि कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन तो अमाइनो एसिड के बेसिक इंग्रेडिएंट हैं, तो ये तो सब में होंगे। सो सल्फर के बारे में कहा जा सकता है कि वो सब में नहीं हो सकता। So the choice is delta sulphur. This one next, protein which are obtained by the heating bones which is used in bakery goods, the protein is. अच्छा, अब ये बड़ी, अ, आपने यूजेस में पढ़ा था, डेली यूजेस ऑफ प्रोटीन में, कि बोन्स को हीट करके गे-, बेकरी गुड्स में जो प्रोटीन आप लेते हैं वो जेलेटिन है, जेलेटिन। तो right answer is beta, gelatin. Ji Students, next हमारे पास है protein on hydrolysis produce. Protein के जब हम हाइड्रोलिसिस करेंगे तो क्या प्रोड्यूस होगा? बार बार ये बात आपको बता दी गई है कि प्रोटीन जो है it is made by amino acids. तो जब उसको आप हाइड्रोलाइज कराओगे, पेप्टाइड बॉन्ड ब्रेक होंगे तो अमाइनो एसिड प्रोड्यूस होगा। The choice is alpha. Which statement is incorrect? Protein have nitrogen while carbohydrate do not. Enzyme are proteins. A protein, a complete protein has all essential amino acids. Protein like fats and carbohydrates are the sources of energy. Student, अब इनमें जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो अल्फा तो ठीक है, प्रोटीन जो है वो नाइट्रोजन है रखते हैं वाइल कार्बोहाइड्रेट में तो नहीं होता। एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं, ये भी बात ठीक है। डेल्टा भी ठीक है, लेकिन चार्ली जो है वो कहता है कि एक कंप्लीट एक प्रोटीन के अंदर सारे अमाइनो एसिड आएंगे, ये ज़रूरी नहीं है। So incorrect is C. Student next MCQ की तरफ चलते हैं। In which of the process are small organic molecule made up into a macromolecule? इनमें से कौन सा प्रोसेस है जिसमें स्मॉल यूनिट्स मिलेंगे और स्मॉल यूनिट्स मिलने के बाद N number of small units मिलने के बाद मैक्रोमोलिक्यूल बनेगा? जी सो, अगर आप ऑप्शन एक देखें तो क्रैकिंग ऑफ पेट्रोलियम फ्रैक्शन, उसमें तो आप फ्रैक्शंस को अलग करते हैं ना, पॉलीमराइजेशन तो नहीं होती। बीटा देखें तो बीटा ऑप्शन में क्या बोला गया है, the fractional distillation of crude oil, again उसमें भी डिस्टिलेशन है। चार्ली ऑप्शन देखें, सो चार्ली ऑप्शन में क्या बोला गया है, अ पॉलीमराइजेशन ऑफ इथीन। जी इथीन यूनिट है, उनको जब आप पॉलीमराइज कराओगे तो पॉलीइथीन बनेगा, ठीक है। और डेल्टा देखें, the hydrolysis of protein, protein को तोड़ोगे तो अमाइनो एसिड बनेगा, यानी हमने रिवर्स प्रोसेस नहीं बताना, फॉरवर्ड प्रोसेस बताना है जिसमें पॉलीमर बने, टूटे नहीं बने। So right answer is choices C.
I hope students कि आपको ये MCQ समझ आ गए हैं और ये वो कुछ MCQs थे जो बोर्ड में आ सकते हैं और कुछ आ भी चुके हैं। सो, अब दोबारा से हम मूव करते हैं अपने लाइट बोर्ड की तरफ और अपने लेक्चर को एंड करते हैं। So let's move toward light board. Ji students, I hope कि आपने MCQs को अच्छे से समझ लिया है। सो, आज के लेक्चर को अगर हम समराइज़ करें तो हमने आज प्रोटीन की स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशंस देखी हैं, उनके लेवल्स देखे हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, कौन से फैक्टर्स हैं जो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी को कंट्रोल करते हैं वो देखे हमने। और उसके बाद हमने प्रोटीन की एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात पढ़ी, डीनेचरेशन ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन की डीनेचर। अब डीनेचरेशन प्रोटीन से क्या मुराद है वो मैंने बताया। उसके बाद हमने लास्ट में, लेक्चर के लास्ट में uses, uses of protein, uses कहाँ कहाँ देखे हैं, बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस देखी है उसकी, और उसके अलावा इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस डिस्कस की है। स्टूडेंट एक्सरसाइज के हवाले से जो क्वेश्चंस हैं वो आपको पूछे जा सकते हैं, इसमें मैं कुछ वो क्वेश्चंस मेंशन कर देता हूँ। सो पहला क्वेश्चन तो आपसे पूछा जा सकता है यूजेस ऑफ प्रोटीन्स, प्रोटीन्स के यूजेस, अब वो इंडस्ट्रियल भी हो सकते हैं और बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस भी हो सकती है, या यूजेस की जगह पे आपसे इसकी जगह पे इंपॉर्टेंस का वर्ड भी यूज़ किया जा सकता है, इंपॉर्टेंस। जी स्टूडेंट, उसके अलावा जो क्वेश्चन आ सकता है denaturing of protein, denaturing of protein से क्या मुराद है अब आप अच्छी तरह जानते हैं, आज के लेक्चर में आपको पढ़ाया। तीसरा सवाल जो स्टूडेंट्स आप स्पेशल तैयार करोगे वो है जी difference between secondary and tertiary, tertiary structures of proteins. I hope कि आपको ये डिफरेंस जो है सेकेंडरी और टर्शरी स्ट्रक्चर में आज के लेक्चर में समझ आ गया होगा। Students इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में हम लिपिड्स को स्टार्ट करने वाले हैं। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।